Hello friends, Amrish and Jaya Patel नई भोजन प्रथा से। आज हम आपके लिए रेसिपी में बच्चों को ज़्यादा पसंद आएगी वैसी रेसिपी है। बड़े तो ऑफ कोर्स खाते ही रहते हैं फ्रूट्स वेजिटेबल्स, लेकिन आजकल बच्चों को कुछ खिलाना वो टफ हो जाता है। वो लोग फास्ट फूड खाने वाले हो गए हैं। इसके लिए आज हम बताएंगे कुकीज़। फ्रूट या वेजिटेबल, उसमें से आप पीनट बटर का यूज़ करके कुकीज़ बना सकते हैं। जो भी आपके बच्चे जो भी फ्रूट वेजिटेबल नहीं खाते हैं उसका आप यूज़ कर सकते हो और उस पर ये इतनी डिलीशियस लगती है। आप ट्राई करके मुझे इसका व्हाट्सअप में फ़ोटो भेजना तो पता चलेगा आप कितने मुझे सपोर्ट कर रहे हैं। बहुत इजी है, इसमें हमारी Raw food Recipe में ज़्यादा कुछ करना नहीं होता है। Ingredients में आप बनाना या ककुम्बर या ऐसा कोई भी चीज़ ले सकती हो जिसको आप स्लाइस कर सको ऐसे। ये केला है, बनाना, ये खीरा, ककुम्बर, काकड़ी, ऐसे उसका राउंड स्लाइस कर देना है। ગોળ આ રીતે કાપી નાખવાના છે। और इसमें पीनट बटर हमने रेसिपी रखी हुई है, आप यूट्यूब पे देख लेना। हमारे में कहीं भी बटर पीनट में बनता है, वो जो बाहर मिलता है वो नहीं होता है। और ये है चॉकलेट पीनट बटर, बच्चों को ये ज़्यादा पसंद आता है। बहुत इजी है, आपको उसके ऊपर Garnish के लिए आप यूज़ करते हैं, कर सकते हैं। हमने यहाँ बना के रखी, आपको यहाँ बताते हैं। Mango या Grapes या Pomegranate सीड्स, जो भी आपको बहुत इजी है, देख लो आप।
आपको इसमें कुछ करना नहीं है, बस स्लाइस पे थोड़ा सा पीनट बटर लगाओ, स्प्रेड कर दो और अपना मनपसंद फ्रूट्स लगा दो।
Grapes,
Grapes लगाओ, Pomegranate लगाओ,
ये उसमें से जो भी लगाना, इतना इजी है। और ये आप पूरा ऐसे 20-25 भी अपने बच्चों को दे देंगे तो वो लोग खा लेंगे। ये अभी देखो केले पे हम लगा रहे हैं, ये हमारा
बस ऐसे कुछ भी लगा के, कुछ ना लगाओ फिर भी ऐसे भी आप खा सकते हो।
ऐसे देखो कितना बढ़िया लगता है। देखो ये हमने सजाया हुआ है आगे, ये केले पे अनार के दाने लगा दिए हैं, ये कुकुम्बर है, इस पे Grapes है, ये Mango के पीसीज है। ऐसा कोई भी आपकी ओर से आपको जो भी अच्छा लगे, इसमें फ्रूट्स और वेजिटेबल्स आप आपके हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हो। अनारदाने उस पे लगाओ तो देखो कितना बढ़िया लगता है। ये
आप कभी फ्रूट नहीं खाते हो तो भी इतना यम्मी लगेगा कि फ्रूट का फ्रूट भी रहेगा आपका और टेस्टी भी रहेगा।
ये आप भी ट्राई कर लो, आपको पता चलेगा कितना इजी है और ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। आप मेरी रिटर्न रेसिपी के लिए यूट्यूब, व्हाट्सअप, फेसबुक या टेलीग्राम पे संपर्क कर सकते हैं। Nine eight seven double nine two six double two zero. Thank you, thank you very much.